हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो मैं चैनल लॉर्न विद्रचा आज किस वीडियो में मैं आपको ऑक्सीडेशन जो मैंने केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एलकॉल बता ही तो इसके आगे का यह पार्ट है तो इसमें डी क्या है आर यह रेक्शन ने डी आर सी होई चार डैश सी आर ओ बॉपर्ट करेंडेशन डी अप्रीज़ का यह रेक्शन पर अप्रेशन है तो इसमें क्या बेंजोएक असीड मिलता है यह वाला उसकी पूरी प्रोसस है इसमें हम आप पूझ में कि टोन मिला है उसके बद क्या है तर्शाटरी अलकोरे अच्छन डीयक्शन इन प्रिजैं तो के मेन फॉल जो पोटेशियम पर मेंगनेट है यह वाला क्या है स्ट्रॉंग ऑक्सिडाइसिंग एजेंट है एंड इट हाई टेंपरेचर तो इसमें क्या है क्रीवेज ऑफ सी सी बॉंट एक्स प्लेस एंड मिक्शर ऑफ कार्बॉक्स लिक ऐसेट्स कंटेंग लेसर नंब यहां ओए चटेश टू डिग्री अलकॉल है और डेश इन दा प्रेजेंस ओफ 573 केल्विन कॉपर और सी डबल बॉंट ओ और डेश यह वाला क्या हमेरा क्रिटोन मिला हमें उसके बस क्या है थ्री डिग्री अलकॉल तो यहां क्या है सी एच त्री सी सी एच त्री ओपर और फाइब सेवेंटी त्विक्डिवेन कहीं तो यहां पर हमको क्या मिला ऐल्कीन मिला ची ऐच 3 single bond c hh3 double bond c h2 यह वह को क्या देगा अलक्न देगा इसके पर इसके यूजिस क्या हैं, methanol and ethanol are two commercially important alcohols. इसमें क्या है methanol जो है, आपको solvents में यूज होता है, basically in paints, varnishes and mainly for making formaldehyde. S.C.H.O.S. इसमें बनाने में हमको, यह हम यूज करते हैं, इसके पर इस हाइडी. Poisonous in nature, injection of even small quantities of methanol can use, can cause blindness and large quantities cause even death. यह वाला है, यह इसके basically uses है, उसके बाद क्या है, third क्या है, ethanol is used as a solvent in paint industry. जो हमरे ethanol है, वो क्या है paint industry में use होता है and in preparation of number of carbon compounds. उसके पादे commercial alcohols is used unfit for drinking by mixing, C.O.S.O.4 and pyritin denaturation of alcohol. जो commercial alcohol है, वो कैसे बनाया जाता है, unfit for drinking by mixture, copper sulphate के साथ, तो और क्या है, pyritin denaturation of alcohol. उसके बाद क्या है, ethanol जो basically used है, वो mainly used in alcoholic beverages में use किया जाता है. उसके बाद यह एक note है, pyrogen acid, the product of destructive distillation of food contents. इसमें क्या है, जो pyrolegious acid है, तो काय का product है, destructive distillation है, तो इसमें क्या acetic acid है 10%, methyl alcohol है 25% और acetone है 0.5% इसका basically note है. उसके बाद क्या है, identification of primary tertiary, secondary and tertiary alcohol. इसको हम कैसे पैचानते हैं, यह इसका identification है. तो first case में, क्या है with glucose reagent, तो इसमें क्या है concentrated HCL and ZNCL तो हमने यहांपल लिया है, उसके बाद क्या है, जो भी हमें tertiary alcohol होते हैं, तर्बिटिटी immediately करते हैं, यह इसका basically function है, उसके बाद क्या है secondary alcohols give terpidity within 5 minutes, 5 minutes में terpidity देते हैं और उसके बाद क्या है primary alcohols, यह क्या है terpidity produce नहीं करते हैं at room temperature, उसके बाद क्या है Victor Mia test होता है, तो इसमें क्या है, blood rate color indicates 1 degree alcohol, blue color indicates 2 degree alcohol और colorless solution होता है, वह 3 degree alcohol देता है, उसके बाद इसमें क्या है phenol, phenol क्या है C6H5OH, उसके बाद इसमें basicल क्या है phenol C6H5OH, यह क्या basically aromatic compounds हैं, तो इसमें क्या हमारा hydroxyl group है OH, तो हमारा hydroxyl group है, वह जो है directly attached होता है benzene nucleus से, उसको हम बोलते है phenol, तो basically इसकी method of preparation क्या है, some general and important methods of preparation of phenol are given below, तो इसमें क्या है first है हमारा chlorobenzene है, इसकी reaction हमने sodium hydroxide के साथ करवाई, NaOH in the 623 Kelvin and 380, तो यहां पर क्या है हमारा O, Na यहां attached है, और HCl हमारा अलग है, अलग इसमें हो गया है, यहां हमको phenol मिलेगा output में, then second है, यह वाला हमारा है plus H2SO4, प्लस SO3, तो oleum है यहां पर, तो SO3H यहां हो गया है, और यहां पर फिर हमने इसकी reaction करवाई, यहां सोडियम hydroxide के साथ, और hydrogen, तो यहां हमको phenol, यह मिल गया है, उसके बाद, उसके बाद third क्या है, यहां पर हमने NH2 लिया है, in the presence of Na, Na2 plus HCl, in the presence of 273, 278 Kelvin, तो यहां N positive, triple bond NCl, तो यह क्या हमारा Benzine, Disonium, Chloride हो गया है, तो इसमें क्या water जो warm है, और OH हां पर हमको phenol मिला है, उसके बाद fourth क्या है, यहां पर हमने क्यूमीन लिया है, और यहां पर क्या यह वाली सोरी reaction में, एंटोरेट से ले वाला हो गया है, उसके बाद हमने क्यूमीन लिया है, तो क्यूमीन में यहां पर इसका formula क्या है, इससे अटेच है CH, CH3 और CH3, तो O2 AR के form में हमने लिखा है, CH3, CH3 और यहां का H, तो यह हमने अलग-अलग हो गया है, COOH, क्यूमीन Hydro Peroxide हो गया है, यहां के साथ हमने reaction करवाई है, और H-positive और H-2O, उसके बाद यहां हमको क्यूमीन, फिनॉल मिल गया है CH3, COCH3, यह हमका output में मिला है, तो फ्रेंट्स मेरा आज का वीडियो यहीं तक था, आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक कीजिए, क्या है क्या है ?